क्या आपको भी साड़ीज़ पहनने का शौक है? तो फिर tasar silk के बारे में तो आपको मालूम ही होगा एंड I am very sure कि आप में से कई लोगों के पास tasar silk की साड़ी भी होगी। लेकिन आपको पता है सिल्क कैसे बनता है? चलिए आज जानते हैं कि कैसे बनता है tasar silk। ये बनता है एक कीड़े के लार्वा से। ये कीड़ा जनरली अर्जुन के पेड़ में पाया जाता है। इस कीड़े को पहले पालते हैं, फिर ये लार्वा चार महीने तक खुले में और बाकी के आठ महीने अपने कुकून में रहता है। इसके बाद कुकून को धूप में सुखा देते हैं ताकि इसके अंदर का कीड़ा मर जाए, और अगर इसको नहीं सुखाया तो फिर उसमें कीड़ा ज़िंदा रहेगा और सिल्क का धागा नहीं निकल पाएगा। फिर उस कुकून में एक पतला सा छेद किया जाता है जिससे धागा निकलता है। एक कुकून से अप्रॉक्सीमेट वन किलोमीटर लंबा धागा निकल जाता है। ये धागा काफ़ी पतला होता है, लेकिन इसका स्पेशलिटी ये होती है कि ना तो ये उलझता है और ना ही ये टूटता है। फिर रीलिंग मशीन के यूज़ से पांच कुकून को लेकर उनमें से धागा निकाला जाता है। उन पांच को मिलाकर एक धागा बनता है।